साध्यों नमश्कार, मैं साक्षी मैदा 91 News 9 से आपका स्वागत करती हूँ भारत ने कई चीनी एपों पर प्रतिबंद लगा दिया है क्या इसके बाद चीन बॉकला गया है? क्योंकि चीन की बॉकलाट साफ नजर आ रही है जी हाँ, भारत के एप यूजर्स को डर है कि कई चीन डाटा को लीक ना कर दे आईए जानते हैं क्या है पूरा मामला चीन कर सकता है भारत का डेटा लीक भारत में 69 मुबाइल एप पर पाबंदी के बाद चीन की तरफ से कड़ी प्रतिक्री आई है भारत के चीनी एप बैन किये जाने पर क्या बोला है चीनी मीडिया चीनी मुबाइल एप बंद किये जाने के बाद चीन बॉक ला गया है यही वज़ा है कि भारत के सामने इस बात का खत्रा सामने आ रहा है कि कहीं चीन इस तरह से भारती यूजर्स का डेटा लीक ना कर दे भारत में चीनी दूताबास के प्रवक्ता ने मीडिया में बयान जारी कर कहा कि एप बैन होने पर ये चीन के लिए चिंता का विशाय है उन्होंने ट्विटर पर लिखा है कि चीन इस कदम का विरोध कर रहा है सोंबार देराग भारत सरकार ने चीन का नाम लिए बिना 69 एप पर पाबंदी लगा दी जिसके बाद चीन की तरफ से ये प्रतिक्रिया आई है 69 एप पर बैन का फर्मान जारी करते हुए भारत सरकार के इलेक्रोनिक्स और आईटी मंत्राले ने इसके पीछे की बजह भी बताई थी सरकार के मताबिक इन एप्स को भारत की संप्रभूता एवं एक्ता, सुरक्षा और व्यवस्था के लिए नुकसान दे होने के कारण प्रतिबंधित किया गया है आईटी मंत्राले ने आईटी एक्ट के सेक्शन 79 एके तहट ये अदम उठाया है ये एप्स, एंड्रोइड और आई ओएस दोनों प्रतिबंधित हैं भारत सरकार के इस फैसले पर टिक टॉक ने अपने बयान में कहा है हम लोग भारत सरकार के आदेश को मानने की प्रक्रिया शुरू कर रहे हैं हम लोग सरकार के सामने अपने बात रखने की कोशिश कर रहे हैं टिक टॉक डेटा की निज़ता और भारती कानून के हसाब से सुरक्षा जरूरतों का पालन करता है हम भारतियों का डेटा किसी भी विदेशी सरकार के साथ साजह नहीं करते हैं यहां तक की चीन की सरकार को भी नहीं देते हैं हम यूजर्स की लिजटा का मजबूतिक से सम्मान करते हैं